September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस डीप मैसेज वाली रीडिंग मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ। आपके पर्सन के मन के अंदर से बिल्कुल जो परफेक्ट प्योर भावना होती है, फीलिंग होती है, जो वो आप तक, अ, बिना, अ, संकोच किए हुए, बिना छुपाए हुए, जो वो रियल फील कर, फील करते हैं, रियलिटी जो उस व्यक्ति की है, वो संदेश आखिर आपके लिए क्या है। तो इनके मन की डीप फीलिंग्स को मैसेजेस के द्वारा आज हम आज आप तक पहुंचाने वाले हैं इस कलेक्टिव रीडिंग में। तो नवंबर का महीना चल रहा है, अपडेटेड रीडिंग मैं इसी टॉपिक पर आपके लिए कर रही हूँ। तो कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है, जनरल रीडिंग होने वाली है, तो हो सकता है कि सभी की भावना इतनी डीप ना हो, इतनी गहरी ना हो जो निकल कर आए, पर डेफिनेटली आप में से कुछ परसेंटेज ऑफ लोग ऐसे हो जिनके लिए ये रीडिंग डेफिनेटली मैच होगी। तो चलिए रीडिंग स्टार्ट करूं इससे पहले वही जो रिपीट मैं हमेशा करते रहती हूं आप सभी के लिए कि प्लीज़ आप पॉजिटिव रहिए, दुआओं का सहारा लीजिए, मैनिफेस्टेशन का सहारा लीजिए। अपने मन के अंदर जितनी भी उदासी है, दर्द है, तकलीफ है, कुछ पलों के लिए एटलीस्ट आप इस रीडिंग को जब देखते हो ना, एटलीस्ट इन पलों में भी जो है आपको उसे भूलने की कोशिश करनी है। अपने मन को बिल्कुल उदासी से मुक्त, डर से मुक्त आपको बनाए रखना है। तो चलिए इतना कहते हुए आज के update reading message from your person, deep message from your person हम जो है स्टार्ट करते हैं। तो गाइज एनर्जी ऑरेकल मैंने कार्ड लिया हुआ है यहाँ पर, और आपके पर्सन की अभी की अवस्था, उनकी एनर्जी कैसी है, चलिए हम आपको देखकर बता देते हैं। दिल दिया गल्ला हाय करांगे नाल नाल बह के, अख नाल अख नू मिला के। क्या ये भी एक मैसेज है जो आपके पर्सन आप तक पहुंचाना चाहते थे? हो सकता है कि उनको अपने दिल की बातें आपको बताने का मन हो रहा है, बिल्कुल आसपास बैठकर, आमने सामने बैठकर ये व्यक्ति आपको अपनी भावनाएं, अ, अपनी ज़िंदगी की जो चीज़ें चल रही है उसे वो आप तक पहुंचाना चाह रहे हैं। नज़दीक से हो सकता है कि आपको देखने का मन हो रहा है, आपसे मिलने का मन हो रहा है, आपके साथ बातें करने का मन हो रहा है। क्या है इस व्यक्ति की energy? Let's see. Oh my god, cornucopia. आपके और इनके रिलेशनशिप में तो मैं देख रही हूँ कि एंजल की, अ, जो है ब्लेसिंग मिलने वाली है बहुत जल्दी। कॉर्नुकोपिया आ चुका है यहाँ पर, जो एबंडेंस जैसा ही कार्ड होता है। इसके बारे में कुछ देर बाद आपके, आपको मैं सिलसिले से बताऊंगी। एक और देखते हैं गाइस।
ब्रोकन हार्ट, देखिए नंबर नाइन और नंबर इलेवन जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके पर्सन की एनर्जी से निकल कर आया हुआ ये तो कार्ड है। तो सबसे पहले आपको मैं बता देती हूँ कि इस व्यक्ति की एनर्जी अभी कैसी है। बहुत ही जो इनकी जो हालत है या इनका इनकी जो ताकत है वो ताकत मुझे नज़र नहीं आती। ब्रोकन हार्ट का कार्ड आया है जो आपको कार्ड देखकर, इस पिक्चर को देखकर दिल के टूटे हुए, दिल के दो टुकड़े यहाँ पर आपको नज़र आते हैं। इसको देखकर ही आपको समझ जाना चाहिए कि इस व्यक्ति का जो मन है वो मन बहुत ही जो है दर्द से भरा हुआ है। इस व्यक्ति का मन ऐसा हो रखा है जैसे कि मन से जो है आंसू गिर रहे हैं और मन बिल्कुल भी अपने शांत जगह पर नहीं है, ठिकाने पर नहीं है, टूटा हुआ इस व्यक्ति का मन नजर आता है। आ, क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि मुझे लग रहा है कि आ, बिल्कुल रिलेशनशिप में आ, ये व्यक्ति शायद आपके साथ वफादार नहीं रह पाया और इस व्यक्ति ने आपके भी दिल के ऐसे ही दो टुकड़े किए हैं पास्ट में। और इस व्यक्ति की अभी खुद की भी अवस्था अगर आप देखो तो आपके जैसी ही है, आप भी वहां पर टूटा हुआ खुद को महसूस कर रहे हो। दिल ही जब इंसान का सही जगह पर नहीं होगा, सही ठिकाने पर नहीं होगा, दिल में ही आराम नहीं होगा, दिल में ही खुशियां नहीं होगी, दिल में ही मोहब्बत के लिए जगह नहीं होगी, तो उस इंसान का शरीर कैसे जो है ठीक अवस्था में काम करेगा या उस इंसान का दिमाग कैसे ठीक अवस्था में काम करेगा। तो आपकी जो हालत है, मैं अभी जानती हूँ कि आपकी भी यही हालत है, आपका भी दिल इसी तरीके से दो टुकड़ों में बांटा है आपके पर्सन ने, वैसे ही इस व्यक्ति की भी सेम टू सेम वही कंडीशन यहाँ पर नजर आती है that this person's heart is broken, टुकड़े हो चुके हैं इस व्यक्ति के दिल के भी। अब यहाँ पर कॉर्नुकोपिया का जो ये कार्ड आया है वो बताता है कि आपके पर्सन की एनर्जी में ये दिख चुका है कि अभी तो इस व्यक्ति की हालत ऐसी है, है ना, ये व्यक्ति हार्ट चक्रा ब्लॉकेजेस का शिकार है, हार्ट चक्रा में बहुत ज़्यादा दर्द या दुखी अवस्था इस व्यक्ति की नज़र आती है। पर कॉर्नुकोपिया कहती है, कहता है कि जितनी भी अवस्था अभी नाजुक है या जिस अवस्था से आप गुजर रहे हो उसमें आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ मिली है, आपको मनचाहा वर मिला नहीं, आपको मनचाहा वरदान मिला नहीं, आपने जो चाहा जिंदगी में वो आपको हासिल हुआ नहीं, क्योंकि जिंदगी में शायद सुख से ज़्यादा दुख आपको मिले हैं। पर ये ब्लेसिंग आपके पर्सन के यहाँ पर, यानी कि ये व्यक्ति भी कहीं ना कहीं एंजल के देखरेख में है, एंजल की निगाहों में है, एंजल के समीप ये व्यक्ति, एंजल के साथ कनेक्टेड ये व्यक्ति नजर आता है। तो कहीं ना कहीं इस व्यक्ति की जिंदगी भी अपार खुशियों से भरने वाली है। और सिर्फ यहाँ पर खुशियाँ जो है रिश्ते को लेकर या प्यार मोहब्बत को लेकर नहीं है, मैं देख रही हूँ कि आपके पर्सन की जिंदगी में हर चीज़ का एबंडेंस आने वाला है।
पैसा रुपया भी खेलेगा इनकी ज़िंदगी में, पैसे रुपये से हाथ कभी खाली नहीं खाली नहीं होंगे। हो सकता है कि इसको अचानक से कुछ ऐसा हासिल हो, इसकी इसकी ज़िंदगी में ऐसा सक्सेस इसको हासिल हो कि ये जो है पिछली ज़िंदगी से निकल आएगा। तो कॉर्नुकोपिया का मतलब हर जगह पर इस व्यक्ति को सफलता जो है हासिल होने वाली है और एंजल की कृपा डेफिनेटली इस रिलेशनशिप पर भी रहेगी और इस इंसान पर भी रहने वाली है। तो अभी तो जो है दुखों का पहाड़ कहीं ना कहीं टूटा हुआ है, पर ये वक्त बदलने वाला है। बस यहाँ पर देखो तीन का अंतर है, यहाँ पर नौ नंबर आया है, यहाँ पर इलेवन नंबर आया है, तो बस तीन कदम की दूरी है आपके पर्सन की ज़िंदगी में बहुत सारा जो है सुख, शांति, धन दौलत, प्यार, रिलेशनशिप, ये सारी चीज़ें इसे मिलने वाली है, ठीक है। तो ये तो इनकी ज़िंदगी दिख रही है, हमें एनर्जी दिख रही है। तो चलिए अब देखते हैं कि वो कौन से संदेश है जो इनके बारे में ईश्वर बताना चाहते हैं आपको। सबसे पहले ईश्वर का संदेश हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने यूनिवर्स का डेक <coughs> लिया है और यूनिवर्स के डेक से हमें पता चलेगा कि अभी क्या चल रहा है। यूनिवर्स जो आपके पर्सन के बारे में मैसेज बताएंगे वो आ, रियल मैसेजेस होंगे, क्योंकि ईश्वर सब कुछ देखते हैं, आप जानते हो, कुछ छुपा नहीं होता। सेलिब्रेशन, वही कॉर्नुकोपिया की ही एनर्जी है, सेलिब्रेशन नंबर तीन आया है, important. Fighting and we have experiencing, number तीन आज इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बॉटम ऑफ द डेक में प्रोजेक्शन की एनर्जी आई है, तो क्या है इनका अर्थ, चलिए अब आपको बता देते हैं फटाफट से। नंबर सात तीन इंपॉर्टेंट है, आपके पर्सन के साथ जुड़ा हुआ नंबर हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक्सपीरियंसिंग का ये कार्ड आया है जो अनुभव बटोरने को बताता है। बहुत सारी ज़िंदगी में इसने भी चीज़ें खोई है, बहुत सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस इस व्यक्ति को भी हुआ है, अनुभव हुआ है, आपसे अलग होने का अनुभव भी हुआ, आपसे प्यार करने का अनुभव भी हुआ, आपसे बिछड़ने का भी अनुभव हो गया, आपके साथ लड़ाई करने का भी अनुभव हो गया, आपके साथ ज़िंदगी जीने का भी अनुभव हो गया। तो अनुभव का ये जो कार्ड है कहीं ना कहीं जब भी आता है ना, तो मैं मुझे लगता है कि ये कहीं ना कहीं आपके साथ जुड़ा हुआ है पहले से, यानी कि अभी जो आप दोनों, कुछ लोग आप लोग एक हफ्ते पहले मिले होंगे, कुछ लोग एक साल पहले मिले होंगे, कुछ लोग दो साल से रिलेशनशिप में होंगे, पर मुझे आप दोनों का जो ये रिश्ता है ये एक दो साल या पाँच दस साल वाला लगता नहीं है, क्योंकि ये अनुभव का कार्ड हमेशा कर्मा से जुड़कर आता है। आप जानते हो इस बात को ना कि इंसान क्यों दुखों का अनुभव क्यों करता है, खुशियों का अनुभव क्यों करता है? जो उसने किया होता है अपने पिछले कर्मों में, पिछले जन्म में, उसी का जो है फल इस जन्म में इनको मिलता है। तो आपके पर्सन भी अभी बहुत सारी चीज़ों का अपनी ज़िंदगी में, चाहे बुराई हो, अच्छाई हो, खुशियाँ हो, गम हो, आपका साथ हो, आपसे दूर होना हो, ये सारी चीज़ें अभी ये व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा अनुभव कर रहा है, एक्सपीरियंस कर रहा है। यानी कि लाइफ के उतार चढ़ाव, लाइफ के खट्टे मीठे पलों को ये व्यक्ति जी रहा है। दूसरा यहाँ पर जो कार्ड आया है फाइटिंग का कार्ड। अभी अगर मैं आपको सिलसिलेवार से इनके बारे में बताऊँ ना कि ये व्यक्ति अभी कैसे, कैसी अवस्था में है, तो अवस्था फाइटिंग वाली है। आप देख रहे हो कि जब इंसान का मन अच्छा नहीं होगा, जब एक इंसान मन से रो रहा होगा, बिलख रहा होगा, अपनी गलतियों को जो है माफ़ नहीं कर पा रहा होगा, तो उस व्यक्ति के जो है बिहेवियर में अचानक से जो है चेंज आना शुरू हो जाता है। नाराज़गी भरती चली जाती है, दूसरों को देखने का मन नहीं होता, चिड़चिड़ापन आ जाता है, मन करता है कि या तो दूसरों से बात ही ना करूं या बात करूं तो भी उनके साथ सिर्फ लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ होती है। तो फाइटिंग का मतलब यही हो रहा है कि इस व्यक्ति का मन ही नहीं, दिमाग भी जो है अब सही संतुलन पर नहीं है। ये फाइटिंग इनकी हर जगह पर हो रही है, शायद आपके साथ भी हुई है, इनकी बहुत बड़ी लड़ाई हुई है ऐसा लग रहा है, पर अभी भी जो है ये व्यक्ति लड़ ही रहा है, अपनी ज़िंदगी से लड़ रहा है, रिश्तों से लड़ रहा है, अपने मन से लड़ रहा है। ये व्यक्ति जो है फाइट करता हुआ यहाँ पर जो है नजर आया है। यानी कि आप समझ रहे हो, आपका पर्सन जो है वो दिल और दिमाग दोनों से ही अभी नाजुक अवस्था से गुजर रहा है। ठीक है, फाइटिंग यानी कि इनकी बनती नहीं किसी के साथ, दिमाग मैच नहीं होता, जो ये करना चाहते हैं वो दूसरों को पसंद नहीं आता, जो दूसरे चाहते हैं वो इन्हें पसंद नहीं आता। तो हर जगह पर जो है एक कॉन्फ्लिक्ट वाला माहौल, लड़ाई वाला माहौल इस व्यक्ति का हो रहा है। प्रोजेक्शन का कार्ड आया है जो बिल्कुल आपकी छवि का कार्ड आया है, जो ये बताता है कि दिल दिया गल्ला करेंगे नाल नाल बह के, है ना, कि करना तो चाहते हैं आपके साथ ढेर सारी बातें, बहुत सारी चीज़ें आपको बताना चाहते हैं, बिल्कुल आपके करीब होकर ये व्यक्ति आपको एक्सप्रेस करना चाहते हैं, पर क्या ये हो पा रहा है? जब नहीं हो पा रहा तो इंसान क्या करता है, है ना, इमेजिनेशन में जीता है, भ्रम में जीता है, ख्यालों में जीता है। उसे लगता है कि आप इनके पास नहीं हो, पर फिर भी आप इनके पास हो। ये आपके साथ बात करता है, बतियाता है ये व्यक्ति आपके साथ। ये जब आप अपने आप में होता है या अपने रूम में अलग अकेले से होता है, तो ये व्यक्ति, इसको ऐसा महसूस होता है कि आप इनके करीब बैठे हो, आप इनके बेड में बैठे हो, आप इनके साथ बगल में बैठे हो और ये आपके साथ बात कर रहे हैं। यानी कि हर जगह पर जब ये व्यक्ति आपको देख रहा है, है ना, इसका मतलब है कि ये व्यक्ति आपके इमेजिनेशन में है, आपको अपने दिमाग से जो है नहीं निकाल पा रहा, कहीं ना कहीं संतुलन खोता हुआ इस व्यक्ति का माइंड मुझे नजर आया है, संतुलन खो चुका है। कई लोग यहाँ पर, मैं कह रही हूँ कि दिमागी अवस्था जो होती है ना, वो भी इनकी थोड़ी मुझे अब ठीक नहीं लग रही, क्योंकि कितना देखो हर जगह पर तो दिल है वहाँ पर आप हो, वो टूटा हुआ है, दिमाग है आप वहाँ पर हो और वहाँ पर वो आपको ही देख रहा है, है ना, अनुभव यहाँ पर चीज़ों का कर रहा है। तो बहुत ही ऐसी परिस्थिति में आपके पर्सन है जो आपको ये कहना चाहते हैं कि देखो मुझे तो तुम हर जगह पर दिख रहे हो, हर जगह पर तुम ही तुम हो, तुम्हारा ख्याल मेरे से जा नहीं रहा, या तुम्हें मैं जो है अपने ज़िंदगी से, अपने मन से जो है निकाल नहीं पा रहा हूँ। तो इस तरीके से जो है ये व्यक्ति आपको एक बहुत सिंपल सा मैसेज दे रहा है कि तुम यहाँ भी हो, वहाँ भी हो, हर जगह पर हो। और मैंने इसके लिए एक नाम भी, जब भी ये कार्ड आए ना तो आप एक जो है एक मैं आपको उदाहरण देती हूँ, यत्र तत्र सर्वत्र, यानी कि यहाँ भी वहाँ भी हर जगह पर सिर्फ तुम ही तुम छाए हुए हो, तुम्हारी ही पर, परछाई है, तुम्हारी तस्वीर है, तुम्हारी याद है, तुम्हारा ही प्यार है और तुम ही तुम हर जगह पर हो। तो ऐसी <coughs> जो है हालत इस व्यक्ति की अभी हुई है। और ये आप ध्यान दीजिए, ये आपके पर्सन का मैसेज नहीं है, ये यूनिवर्स ने देखा है। यूनिवर्स देख रहे हैं आपके पर्सन को ऐसी स्थिति में जो यहाँ पर चार कार्ड्स आए हैं और यही वहाँ पर हो रहा है। सेलिब्रेशन का जो कार्ड आया है ये बताता है कि ये व्यक्ति डेफिनेटली आपके साथ जो है आने वाले वक्त में समय बिताएगा। ये व्यक्ति आने वाले दिनों में आपके साथ, क्योंकि कॉर्नुकोपिया तो हमें दिख ही चुका था जो ये बता रहा है कि डेफिनेटली आप दोनों की ज़िंदगी में, क्योंकि इनका देखो कहीं ना कहीं कर्मा अगर आपके साथ जुड़ा है तो इनका जो भी, इनकी ज़िंदगी में जो भी बदलेगा वो आपकी ज़िंदगी में भी असर करेगा, है ना। तो इनकी ज़िंदगी में ब्लेसिंग आ, आ रही है, नंबर इलेवन की ब्लेसिंग, यानी कि एंजल जो है इनकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ दे रहे हैं, भेज रहे हैं, तो उसका असर कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में भी पड़ेगा। और ये व्यक्ति तो आपके ही ख्यालों में ऐसे डूबा है और ये व्यक्ति वो खुशियाँ लेकर आपके पास भी आएगा। तो सेलिब्रेशन यही बता रहा है कि इसका मन तो बहुत है, है ना, कि ये व्यक्ति चाह चाह कर आपके पास आए, आपके करीब आए, आपके साथ अपने हर जो जो भी ये एक्सपीरियंस कर रहा है, जितना भी ये अनुभव कर रहा है या ज़िंदगी में जितना भी ये फाइट बैक कर रहा है, लड़ रहा है, है ना, उनके बारे में आपके साथ आकर डिस्कस करे, आपके साथ आकर बताए, आपको आपको कुछ अच्छी खबर ये सुनने, ये जो इनकी तरफ से आपको मिले, ये व्यक्ति ये चाह भी रहा है। और ये चीज़ें सेलिब्रेशन यानी कि गुड न्यूज़ का आना, इनकी तरफ से खुशखबरी का आना, इनकी तरफ से जो है कोई अच्छा आपके लिए एक्शन या फिर कोई अच्छा प्रपोजल आपकी तरफ आना, आप दोनों का मिलना, आप दोनों का एक एक ज, एक जगह पर होना, ट्रैवल करना, डेट करना, ये सारी चीज़ें जो है बहुत जल्दी होगी भी, ठीक है, ये होगी भी। ये इनके अभी इमेजिनेशन में है, ख्यालों में है, पर ईश्वर इसे पूरा भी करेंगे। यानी कि ये होता है एक मौका, ये होता है एक चांस कि खुश होने का एक मौका हम <coughs> तुम्हें देंगे। अब <coughs> सॉरी, अब उस मौके को तुम कितना ज़्यादा जो है उसे तुम कितना ज़्यादा एक्सेप्ट कर सकते हो, उसे तुम कितना ज़्यादा ग्रो कर सकते हो, ये आपके पर्सन के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये यूनिवर्स की तरफ से आए हुए मैसेजेस हैं। चलिए अब देखते हैं tarot से क्या है। तो गाइज अब हम tarot से रीडिंग करेंगे, देखते हैं कि ये व्यक्ति आपको कौन से संदेश भेजना चाहते हैं।
एम्प्रेस, देखिए सेम एनर्जी निकल कर आ गई जो आपके बारे, आपके पर्सन के बारे में इनकी एनर्जी से निकल कर आया था वही। और मैंने आपसे कहा था कि कुछ ना कुछ कर्मा है, भाग्य है, और एम्प्रेस भी आया है। And we have two of wands, nine of swords, judgement, eight of pentacles. क्या बात है, वाह। आपकी एनर्जी दो आई है, क्वीन ऑफ कप्स और empress, two of swords, bottom में सिक्स ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है निकल कर। तो गाइस साइन और एलिमेंट में आज क्या है? साइन और एलिमेंट में एक बड़ा कार्ड आया है जजमेंट की एनर्जी। इसके अलावा हमारे पास <coughs> माइनर अरकाना है। अच्छा, जजमेंट और एम्प्रेस इन माइनर अरकाना से बड़ा होता है। तो हमारे पास है air sign Gemini Libra Aquarius Mithun Tula Kumbh राशि, fire sign Leo Sagittarius Aries या धनु मेष राशि, and we have water sign Cancer Scorpio Pisces कर्क वृश्चिक मीन राशि, अर्थ साइन भी है टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न वृषभ कन्या और मकर राशि। ठीक है, तो ये व्यक्ति आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? ये व्यक्ति आपसे बस ये कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हारे तुम्हारे लिए, सबसे पहले नाइन ऑफ सोर्ड्स के ही बारे में बात करते हैं कि मैं तुम्हारे लिए हर दिन आंसू बहा रहा हूँ, हर दिन मैं रो रहा हूँ, हर दिन मैं तड़प रहा हूँ, क्योंकि मैंने तुम्हें तड़पाया है, मैंने तुम्हें कभी समझने की कोशिश नहीं की है ना। मैं अपनी गलतियों को सुधारना चाहता हूँ, मैं तुम्हें एक अच्छी रिलेशनशिप देना चाहता हूँ, मैं तुम्हारा भरोसा वापस से बरकरार रखना चाहता हूँ, बनाना चाहता हूँ, पर क्या ये संभव हो पाएगा? देखो, मन के अंदर बहुत सारा रिग्रेट है, मन के अंदर चीज़ों को बदलने की चाहत है, जो हो चुका है। जब चीज़ें हो जाती है इंसान उसे बदलना चाहता है, पर वक्त बीत गया होता है, है ना। चिड़िया जो है खेत चुग गई होती है और उसके बाद जो है इंसान को जो है होश आता है कि मुझसे क्या गलती हो गई है। तो वही सिचुएशन आपके पर्सन की यहाँ पर नजर आती है कि सब कुछ तो ख़त्म, बर्बाद मेरी गलतियों की वजह से हो चुका है, अब मैं इसे सुधारूँ तो कैसे सुधारूँ। मैं उस व्यक्ति के लिए तड़प रहा हूँ, मैं उस व्यक्ति के लिए रो रहा हूँ, मैं अब हर चीज़ सुधारना चाहता हूँ, पर क्या ये मैं कर पाऊँगा, क्योंकि मेरे सामने तो मैंने कोई रास्ता छोड़ा ही नहीं है ना। तो ये नाइन ऑफ सोर्ड्स एक पास्ट में हुई आ, घटनाओं को दिखाता है, पास्ट में हुई गलतियों को दिखाता है, पास्ट में हुए धोखों को दिखाता है, पास्ट में हुए जो है लापरवाहियों को दिखाता है, आपको दर्द और चोट पहुंचाने को दिखाता है, जिसका असर अभी वर्तमान काल में हो रहा है इस व्यक्ति को, ठीक है। तो नाइन ऑफ सोर्ड्स हमेशा you know क्या होता है, जो इंसान इतना परेशान होता है, डिप्रेस हो जाता है, तो नींदें कैसे आएगी? जो इंसान गलत होगा उसे नींद ईश्वर देता नहीं है, वो इंसान तड़पता रहता है, सोचता रहता है, ओवर थिंकिंग करता रहता है। तो वही हालत इस व्यक्ति की अभी हो रही है कि न रातों को जो है सुकून है, न दिन में चैन है। एक तो ऐसे ही ये हर जगह पर आपको देख रहा है, है ना, और आप जो है इनके बिल्कुल मन में, मस्तिष्क में आपने जो है बिल्कुल यहाँ पर कब्जा किया हुआ है। ऐसी परेशानी वाली स्थिति इसकी बनी हुई है। और पहला ही जो मैसेज है वो है पछतावे को लेकर कि मुझे अपना पछतावा हो रहा है, तुम्हें जो है मैंने दर्द दिया है और उन दर्द का जो है एहसास मुझे ऐसे हो रहा है कि मैं अपनी आंखों को पल भर के लिए भी जो है बंद नहीं कर पा रहा, मैं चंद सेकंड के लिए भी मैं सो नहीं पा रहा। दूसरा मैसेज आपके लिए आया है टू ऑफ वैंड्स का, और ये बताता है इनके इंतज़ार वाले संदेश को कि देखो तुमसे दूर हुआ तो क्या हुआ, है ना, मेरा हर निगाह, है ना, मेरा हर सोच तुम्हें ही तो तलाश रहा है, तुम्हें ही तो ढूंढ रहा है। टू ऑफ वैंड्स दूर से बैठकर इंतज़ार करने की एनर्जी होती है, ये सोचने की एनर्जी होती है कि कब जो है मेरा ये इंतज़ार ख़त्म होगा, कब हम दोनों के बीच में हर वो प्रॉब्लम ख़त्म होगी कि हम दोनों जो है एक हो जाए, कब मेरा ये इंतज़ार ख़त्म होगा और मैं अपने पार्टनर के साथ जाकर एक हो जाऊंगा। यानी कि बीच में क्या है, बीच में है दीवार, बीच में है नदी, बीच में कुछ ऐसा चल रहा है जिसे पार करने की हिम्मत ये व्यक्ति कर नहीं पा रहा, पर फिर भी इस व्यक्ति को आपके ही पास आने का एक जुनून है, एक जो है इच्छा है, इस व्यक्ति का सपना ही है कि कैसे भी कंडीशन में, किसी भी हाल में आप दोनों के बीच की हर वो दीवार टूट कर गिर जाए जो आप दोनों को अलग कर रही है। तो दूसरा संदेश इनकी तरफ से आपका इंतजार करने को लेकर आया है। तीसरा जो संदेश है वो है थ्री ऑफ सोर्ड्स का, और थ्री ऑफ सोर्ड्स का ये कार्ड हमें बता रहा है, चीख चीख कर बता रहा है कि तुम्हारा दिल तोड़कर मेरा दिल कैसे खुश हो सकता है, मेरा दिल तुम्हें तलाश रहा है, मेरा दिल तुम्हें ढूंढ रहा है और मेरा दिल है मुझे माफ़ नहीं कर पा रहा, मैं किसी रिश्ते के लायक नहीं हूँ, मैं किसी के भरोसे के लायक नहीं हूँ, मैंने जैसा कर्म किया था वही कर्म मुझे मिल रहा है। तो थ्री ऑफ सोर्ड्स दो बार आया है और आप जानते हो कि थ्री ऑफ सोर्ड्स का मतलब क्या होता है कि आपके पर्सन ने तो आपको हज़ारों दर्द दिए होंगे और उस दर्द में जो है, जो है चार चांद लगाया है किसी थर्ड पार्टी ने, यानी कि आप एक इंसान के धोखे का या एक इंसान के दर्द का शिकार नहीं हुए हो, उस पर जो है इसने किसी और को लाकर फिर से थोपा है आपके और इनके रिलेशनशिप में किसी और ने भी जो है मनमर्जी की है, मनमानी की है, और इस व्यक्ति ने जो है शायद उसी थर्ड पार्टी का या थर्ड पर्सन का या थर्ड सिचुएशन का ऐसे साथ दिया जैसे कि ये व्यक्ति आपको पहचानता नहीं और थर्ड पार्टी इसका कोई सगा है, है ना। तो इसने जो है सगा सगे संबंधी वाला एक जो जिम्मेवारी है तीसरी तरफ तो निभा दिया, पर आपकी तरफ ये निभा नहीं पाया और इस व्यक्ति ने जो है आपका दिल बुरी तरीके से तोड़ ही दिया, ऐसे तोड़ा कि वो जो दर्द है ये व्यक्ति आज खुद भी भुगत रहा है। समझ गए? थर्ड पार्टी वालों के लिए एक अच्छी खबर मैं ये भी दे सकती हूँ कि अगर ये व्यक्ति किसी पर ज़्यादा भरोसा करके गया होगा ना, तो वहाँ से भी इसका भरोसा टूटा है, है ना। आपके अलावा किसी के साथ इसने अफेयर किया, लव किया, रिलेशनशिप में गया, तो वहाँ से भी इस व्यक्ति का दिल टूट चुका है, मर चुका है, इसका ट्रस्ट सिस्टम जो है ख़त्म हो चुका है, क्योंकि इसने वही आपके साथ किया, वही कर्मा इस व्यक्ति को भी मिल रहा है। ब्रोकन हार्ट, ब्रोकन सिचुएशन इस व्यक्ति की नज़र आती है। तीसरा जो कार्ड आया है उसके बारे में आपको बताते हैं। जजमेंट का कार्ड यहाँ पर आया है और जजमेंट की एनर्जी हमें बता रही है कि बिल्कुल फैसला गलत हुआ है। एक इंसान के ऊपर इस व्यक्ति की मनमानी हुई है, एक इंसान के भोलेपन, सीधेपन, मासूमियत पर एक इंसान ने गलत फैसला, नाजायज जो है काम इस व्यक्ति ने किया है गाइस। यानी कि जजमेंट का कार्ड यहाँ पर आने का मतलब है कि ईश्वर भी खुश नहीं है, ये व्यक्ति भी खुश नहीं है। ईश्वर कैसे खुश होगा, है ना, जब ये व्यक्ति ईश्वर के भेजे हुए एक भाग्य वाले, भाग्यशाली इंसान को ठुकराता है, उसका दिल तोड़ता है, उसके साथ हर वक्त जो है नाइंसाफ़ी करता है, तो ना ही ईश्वर की खुशी यहाँ पर नज़र आती है इसने जो किया है। और साथ ही साथ आपके पर्सन को भी अंदाज़ा और अंदेशा हो चुका है कि मैंने मैंने जो किया है वो बर्दाश्त के काबिल भी नहीं है, मैंने जो किया है वो माफ़ी के काबिल भी नहीं है, और मैं मेरा जो फैसला था उसे जो है मुझे बदलना होगा। जजमेंट हमेशा रिकॉन्सिलिएशन का कार्ड होता है। एक तो जस्ट फैसले का कार्ड होता है, दूसरा इसका अर्थ होता है रीयूनियन। रीयूनियन का मतलब मैं तुम्हारे साथ रीयूनाइट करना चाहता हूँ, जो मैंने तुम्हारा साथ छोड़ा है उस साथ को जो है मैं फिर से पाना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे प्यार को भी पाना चाहता हूँ, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में भी पाना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे मैं जिम्मेवार हूँ, तुम्हारे दिल के तोड़ने के या दिल के दर्द के पीछे का जिम्मेवार व्यक्ति मैं हूँ, तो मैं ही जो है इस टूटे हुए दिल को ठीक भी करना चाहता हूँ। क्या हमारे ये जो दो टूटे हुए दिल है, क्या वो फिर से एक हो सकते हैं? हमारा टूटा हुआ जो ट्रस्ट है क्या वो फिर से बन सकता है? क्या तुम मुझ पर फिर से यकीन कर सकते हो? क्या तुम मेरा साथ फिर से पाने के लिए तैयार हो? क्या तुम मुझे एक मौका दे सकते हो? तो ये रीयूनियन का कार्ड और फैसला लेकर आने वाला रीयूनियन का कार्ड होता है। यानी कि दो एनर्जी है यहाँ पर, ईश्वर का भी है मर्जी, ऊपर वाले का, ऊपर वाले की भी मर्जी है, आपके पर्सन को भी इसका एहसास हो चुका है दैट समथिंग वेंट रॉन्ग, कुछ तो गलत हो गया और उस गलती का जो है जिम्मेवार शख्स मैं ही हूँ। अब यहाँ पर आता है एट ऑफ पेंटिकल्स, जो रिश्ते की खूबसूरत बुनियाद को दिखाता है गाइज। आपके पर्सन आपसे बस एक गुजारिश करना चाहते हैं, यानी कि टूट बहुत चुका है, बहुत सारी चीज़ें टूटी है आप दोनों के रिलेशनशिप में, जहाँ पर दिल टूटा, भरोसा टूटा, रिश्ता टूटा, आपका प्यार छूट गया, आप दोनों के बीच में गैप आ गया, है ना। ये व्यक्ति शायद आपसे ये मैसेज के द्वारा कहना चाहता है कि क्या हम काम कर सकते हैं, इस रिश्ते को बनाने का एक मौका हम दोनों एक दूसरे को दे सकते हैं। पिछली बातों को भूलकर, पिछले धोखे को भूलकर, पिछली गलतियों को भूलकर क्या इस रिश्ते में फिर से हम एक होकर जो है काम कर सकते हैं। यानी कि एट ऑफ पेंटिकल्स हमेशा बनाने की एनर्जी, बिगड़े हुए चीज़ों को संवारने की एनर्जी, टूटे हुए दिल पर मलहम पट्टी लगाने की एनर्जी, टूटे हुए रिश्ते को जो है फिर से जो है ऊपर उठाने की एनर्जी, ग्रो करने की एनर्जी। थोड़ा तुम काम करो, थोड़ा मैं काम करता हूँ, थोड़ा सा तुम सरेंडर करो, थोड़ा सा मैं सरेंडर करता हूँ, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ तुम करो, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ मैं करता हूँ। जब दो इंसान इस तरीके से, यानी कि एट को अगर हम डिवाइड करें टू से तो चार चार होता है, फोर प्लस फोर एट होता है, है ना। तो फोर परसेंट अगर आप काम करो, फोर परसेंट अगर आपके पर्सन काम करे और बाकी का दो परसेंट अगर ईश्वर की मेहरबानी हो तो ये रिश्ता बिल्कुल जो है जस्टिस पाएगा, जजमेंट पाएगा। तो आपके पर्सन आपसे यही कहना चाह रहे हैं कि मुझे इस रिलेशनशिप को जो है बिगाड़ चुका हूँ मैं, अब इसे मैं बनाना चाहता हूँ। I want to work in this relationship, ठीक है। तो ये इनका दूसरा जो है मैसेज आपके लिए आया है। यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड आया है, जो आपके आ, कहते हैं ना कि प्यार का जो है खान, जिसे हम कहते हैं ना कि प्यार से भरा हुआ समंदर होगा गाइस। आप आपके लिए मेरे पास बस यही एक लफ्ज़ जो है निकल कर आया है कि समंदर से आप जितना भी पानी निकाल लो वो कभी खाली नहीं होता, <coughs> वो कभी कम नहीं होता, भले ही समंदर के अंदर खारा पानी हो, है ना, पर वो पानी है, है ना, जो कभी जो है ख़त्म नहीं होता। तो आपके मन के अंदर भी आपके अभी बहुत दर्द है, आपके मन के अंदर का जो प्यार है शायद वो भी खारा हो चुका है। इस व्यक्ति की बेवफाई <coughs> और धोखे की वजह से आपके आपका प्यार भी जो है शायद अभी पॉइजनस, जहरीला हो चुका है, पर फिर भी ये प्यार है कि कभी ख़त्म नहीं हुआ है, ना ही होगा, है ना। ईश्वर ने आपको बहुत ही मासूमियत से बनाया है गाइज। तो ये व्यक्ति आपसे ये कहना चाहते हैं कि मेरा दिल जो आज तड़प रहा है उसके पीछे की वजह है कि मुझे तुम्हारा प्यार हासिल नहीं हो पा रहा, मुझे तुम्हारा प्यार मिल नहीं पा रहा, मैं तुम्हारे प्यार के लिए बहुत ज़्यादा बेचैन हूँ और मैं समझ चुका हूँ कि तुम्हारा प्यार जो है इस दुनिया में मेरे लिए सबसे खास है। तुम्हारे जैसा प्यार शायद किसी और इंसान से मुझे कभी मिल नहीं सकता। तो ये व्यक्ति आपके प्यार को समझ चुका है और ये आपको बताना चाहते हैं। यही एम्प्रेस का कार्ड बताता है कि <coughs> बिल्कुल इस व्यक्ति को आप पर बहुत गर्व है। गर्व किस चीज़ को लेकर है? क्योंकि ये होता है हमेशा सहन शक्ति का कार्ड। एक इंसान जो सहता है, सहता चला जाता है, बर्दाश्त से बाहर आपका दर्द हो जाता है, बर्दाश्त से बाहर आपका सहना हो जाता है। दूसरों की जिल्लत आप सह लोगे, दूसरों का दूसरों के झगड़े आप सह लोगे, दूसरों के जो है बहुत सारी नाइंसाफ़ी आप सह लोगे, पर सहना आप कभी ख़त्म नहीं करते हो। तो आपके पर्सन द्वारा जितना भी आपको उपहार में, गिफ्ट में जितना भी दर्द मिला है ना गाइज, आपने कभी भी चू तक नहीं किया है। आपने कभी भी उसे पलट कर आपने उससे ये नहीं कहा कि तुम्हारे जो है ऐसा करने के पीछे कारण क्या है, तुमने कभी इसने बद्दुआ तक नहीं दी है। गाइज मैं इतना आपके बारे में कह सकती हूँ कि आपने कभी इस व्यक्ति को दिल से बद्दुआ नहीं दी होगी। हाँ, कभी कभी झगड़े होते वक्त आपने कुछ ऐसे हार्श वर्ड्स, कुछ कठोर शब्द बोले होंगे, पर आपने दिल से कभी भी इस व्यक्ति का <coughs> इस व्यक्ति का सत्यानाश हो जाए, इस व्यक्ति पर पहाड़ टूट पड़े, इस व्यक्ति को ज़िंदगी में कभी प्यार ना हो, ना मिले, ऐसा श्राप या ऐसी बद्दुआएं आपने मन से कभी इस व्यक्ति को नहीं दी होगी, क्योंकि आपको तो ईश्वर ने जो है इतना सहन शक्ति देकर भेजा है। यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड ये भी बताता है, ये व्यक्ति आपके सहनशील नेचर को भी जानता है, आप इनके लिए कितना ज़्यादा गुड लक वाले इंसान हो, कितना भाग्यशाली इंसान हो, ये भी जानता है कि आप जिसके बन जाओ उसकी ज़िंदगी में फिर सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ मिलेगी, ये भी ये व्यक्ति जानता है। इतना कुछ जानते हुए भी इस व्यक्ति ने जो है आप जैसे इंसान को कहीं ना कहीं है ना प्यार के नाम पर धोखा दे दिया और इस बात का पछतावा इस व्यक्ति को हो रहा है, है ना। कुछ लोग यहाँ पर मुझे जो है ये प्रेग्नेंट वुमेन का भी कार्ड होता है, बच्चों से जुड़ा हुआ आप दोनों का रिश्ता हो सकता है, प्यार तो है ही, रिलेशनशिप भी है ही। कुछ लोगों की जो ऐसे लगते ऐसा लगता है कि मैरिज होकर भी या तो मैरिज टूटी या फिर मैरिड पर्सन से आपका रिश्ता रहा है, या फिर कभी बाई चांस प्रेग्नेंट हुए हो इस इंसान के द्वारा, हो सकता है। ये कोई बहुत कोई अजूबे वाली बात नहीं है कि या फिर प्रेगनेंसी को लेकर, बच्चों को लेकर ही आप दोनों के बीच में बहुत सारे जो है डिस्कशन हुए हैं, फैमिली प्लानिंग वगैरह हुई, परिवार को कैसे आगे बढ़ाना है, शादी के बाद क्या करना है, ऐसी चीज़ें भी आप दोनों के बीच में मुझे लगता है कि हो चुकी थी। तो इतनी बड़ी रिलेशनशिप है आप दोनों की जहाँ पर आप दोनों बहुत आगे तक निकल गए थे, है ना, फिर भी जो है इस रिलेशनशिप में दिल का टूटना, रिश्ते का टूटना, भरोसे का टूटना नजर आता है। सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड आया है जो कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में होने वाली सक्सेस को दिखाता है। अभी तो सक्सेस का नामो निशान नहीं है, अभी तो अरे अरेंज मैरिज का बहुत दबाव यहाँ पर नज़र आता है, अभी तो जो है फैमिली का भी बहुत प्रेशर नज़र आता है यहाँ पर। पर ये व्यक्ति चाहता है कि जिस व्यक्ति का दिल इसने तोड़ा है, जिस व्यक्ति का रिश्ता इसने तोड़ा है, जिस व्यक्ति के साथ नाइंसाफ़ी इसने की है, उसी के साथ ये व्यक्ति हाथ पकड़कर आगे का सफ़र तय करे, उसी व्यक्ति के साथ ये ज़िंदगी के हर सक्सेस को हासिल करे। सफलता आपके साथ देख रहा है, मैरिज आपके साथ देख रहा है। ये व्यक्ति आपको दुनिया के सामने पहचान करवाना चाहता है, आपसे अपनी पहचान बनाना चाहता है और अपनी पहचान आपसे बनाना चाहता है, यानी कि मैरिज और सक्सेस लाइमलाइट का कार्ड होता है ये, समझ गए? तो गाइस टू ऑफ सोर्ड्स भी यहाँ पर आया है। दो की एनर्जी आज इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्योंकि टू ऑफ वैंड्स यहाँ पर दिख चुका था, तो शायद साथ में टू ऑफ सोर्ड्स भी आया है। अब यहाँ पर देखो एक अड़चन है, एक दुविधा है, है ना, और वो दुविधा है इस इंसान के दिमाग को ही लेकर, है ना। इस इंसान का दिमाग अभी जो है ऐसी चीज़ों के बीच में फंसा हुआ है जहाँ पर ये व्यक्ति सब कुछ समझ रहा है, आपके बारे में समझ रहा है, आपके प्यार के बारे में समझ रहा है, पर <coughs> दिक्कत जो है फैसला लेने को लेकर ही यहाँ पर हुई है। तो फैसले को लेकर कन्फ्यूजन है, पर डेफिनेटली ये व्यक्ति सॉल्यूशन भी निका, <coughs> निकालेगा, क्योंकि एट ऑफ पेंटिकल्स ऑलरेडी यहाँ पर रिश्ते के बनने को दिखा रहा है, रिग्रेट को भी दिखा रहा है, ठीक है। तो चलिए अब बारी है मैसेजेस की। गाइस चलिए अब हम कुछ मैसेजेस भी आपके लिए निकालते हैं यहाँ से। I could never forget about you, तो ये कह रहे हैं कि मैं तुम्हें कभी भी भूल नहीं सकता। पहला मैसेज इनकी तरफ से आया है कि मैं तुम्हें कभी भूल नहीं सकता। ऐसे भी आप यहाँ पर जो है जिस तरीके से प्रेजेंट हुए हो ना, कहीं पर आप भाग्य से जुड़े हो, कहीं पर आप प्यार से जुड़े हुए हो, कहीं पर जो आपका भरोसा तोड़ा है इस व्यक्ति ने, उसकी यादें हैं, है ना। तो ये व्यक्ति किसी भी हालत में आपको भूल नहीं पा रहा। प्रोजेक्शन की जो एनर्जी आई थी उससे मिलता जुलता ये मैसेज आया है। ये व्यक्ति हर लम्हे में आपके साथ जी रहा है, हर लम्हे में ये व्यक्ति आपको देख रहा है, है ना। तो ऐसा व्यक्ति कैसे आपको भूलकर अपनी ज़िंदगी के बारे में आ, सोचेगा या आगे बढ़ पाएगा? नहीं कर पा रहा, नहीं हो पाएगा। I don't want hide this love, तो ये कह रहे हैं कि मुझे इस प्यार को छुपाना नहीं है। यानी कि ये व्यक्ति आपसे कह रहा है कि मैं खुलकर तुम्हारे सामने अपने प्यार का इजहार करना चाहता हूँ। मैं थक चुका हूँ अपने प्यार को तुमसे छुपाते छुपाते। कितना छुपाऊँ, कब तक छुपाऊँ और कैसे छुपाऊँ, क्योंकि मैं तो तुम्हारे प्यार की वैल्यू को मैं समझ रहा हूँ, तो मैं मुझसे नहीं हो पा रहा, मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता कि अपने मन के अंदर का प्यार जो अभी इनको दर्द भी दे रहा है, आपका आप जो प्यार है ना, ये इस व्यक्ति को आप दर्द भी पहुंचा रहा है। क्यों पहुंचा रहा है? क्योंकि ये व्यक्ति मानता है कि ये आपके लायक नहीं है, है ना। और ये व्यक्ति अपने आप को सुधारना तो चाहता है, पर इनका जो आ, इनका जो गलत गलत जो फैसला रहा है पास्ट में या इनकी जो गलतियां रही है वो इतना ज़्यादा है ना कि ये व्यक्ति मजबूर हो रहा है अपने प्यार को, अपनी तकलीफ़ों को छुपाने में आपके सामने। पर इसने अभी क्लियर कट आपको बता दिया है कि मैं अब और इस प्यार को जो है मैं तुमसे छुपा नहीं पाऊंगा। तो कुछ करता हुआ दिखता है गाइस, ये व्यक्ति कुछ तो करेगा जिससे इनका प्यार आपके सामने आए, इजहार करे, या कोई ना कोई ऐसा टेक्निक या कोई ना कोई ऐसा कुछ करे जिससे आपको इनका इनके प्यार पर जो है भरोसा हो।
It doesn't feel right being apart from you. देखो हर शब्द जो है फॉरगेट यानी कि भूलना नहीं चाहता तुम्हें, मैं भूल नहीं पा रहा, मैं तुमसे अपना प्यार छुपा नहीं सकता। और यहाँ पर कह रहे हैं कि मैं तुमसे दूर होकर रह भी नहीं पा रहा हूँ। इट डजेंट फील राइट, मुझे सही नहीं लगता तुमसे अलग होकर, तुमसे दूर होकर। अपार्ट का मतलब दो अलग हो जाना है ना, दो टुकड़ों में बढ़ जाना या दूर हो जाना। तो ये आपसे सही शब्दों में कह रहे हैं कि अच्छा नहीं लगता तुमसे अलग होकर दूर रहना, तुम्हें भूल कर दूर रहना, तुमसे दूरी बनाकर दूर चले जाना, मुझे बिल्कुल भी ये सही नहीं लग रहा, मुझे ये बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा। चलिए देखते हैं हैंड रिटन मैसेजेस से क्या है। आई मिस योर केयर। तो जो इंसान इतना प्यार लेकर बैठा है, इतना जो है हर इनके हर बातों को, इनके हर गलतियों को भी है ना चुपचाप बिल्कुल खामोशी से सहा है, उस व्यक्ति ने कितना केयर किया होगा, उस व्यक्ति ने कितना ध्यान दिया होगा अपने पार्टनर का, ये तो मैं जानती हूँ गाइज, है ना। और ये ये व्यक्ति भी अब इस बात को समझता है कि तुम्हारा हर चीज़ याद तो आता ही है, सबसे ज़्यादा तुम्हें तुमने मेरा जो देखभाल किया है, तुमने जितना मेरा मेरा मुझे संभाला है, उन चीज़ों की बहुत ज़्यादा याद आती है, तड़पता हूँ मैं तुम्हारे केयर के लिए, उसे पाने के लिए। Love you, love you, love you, love you, चार लव यू यहाँ पर निकल कर आए हैं। तो आपके पर्सन कह रहे हैं कि तुमसे प्यार है, तुमसे प्यार है, तुमसे प्यार है और सिर्फ तुमसे ही प्यार है। एक और देखते हैं। वाह, you are my true love. ये कह रहे हैं कि आप इनका सच्चा प्यार हो, सच्चा प्यार। और सच्चा प्यार जब होता है ना किसी को गाइज, तो भूला बिसरा भी जो है घर लौट कर आ जाता है, है ना। सच्चा प्यार को समझने के लिए भी एक डिवाइन टाइमिंग की ज़रूरत होती है, कर्मा जो है स्ट्रांग होना पड़ता है। अगर आपके कर्मा में गलतियां नहीं हुई होती, पास्ट लाइफ अगर आपका क्लियर होता है तो आपको सच्चा प्यार जल्दी से मिल जाता है। पर कभी कभी अपना पास्ट की वजह से भी ना, जैसे आपके पर्सन अभी पास्ट की चीज़ों को लेकर यहाँ पर घबरा रहे हैं, रिग्रेट कर रहे हैं, वैसा ही आपका भी कुछ इतिहास रहा होगा जिसकी वजह से आपने प्यार तो पाया पर आपने उसे गंवा दिया। वही हालत आपके पर्सन की हो रही है कि आपको गंवा चुके हैं और अब इनको लगता है कि आप इनके सच्चे प्यार हो। ऐसा प्यार शायद कभी किसी से हुआ नहीं और होगा भी नहीं। तो इन सारी चीज़ों की जो है बहुत ज़्यादा फील इस इंसान की एनर्जीज में मुझे नज़र आई है। चलिए देखते हैं कुछ मैसेजेस यहाँ से भी।
ट्विन फ्लेम स्टेजेस, कुछ लोगों के लिए ये ट्विन फ्लेम का एक भयानक सफ़र हो सकता है, जहाँ पर दोनों साथ साथ तो चल रहे हो पर एक दूसरे को बिल्कुल समझ नहीं पा रहे हो, एक दूसरे को रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहे हो, साथ साथ होते हुए पहचान नहीं पा रहे हो। तो कुछ लोगों के लिए ट्विन फ्लेम का ये सफ़र है जो कठिनाइयों से भरा है, दुख तकलीफ़ों से भरा है, बस जर्नी आप दोनों के साथ है, देख लो एक साथ ही चल रहे हो, बस यहाँ पर स्टेज जो है डिफरेंट यहाँ पर नज़र आता है, है ना। इनफैचुएशन, इस इंसान की आंखों में ही प्यार दिखता है गाइस, देखो है ना, ये ये प्रोजेक्शन वाली ही एनर्जी दोबारा निकल कर आई है कि जो इंसान आंखें खोले तो भी आपको देखे, आंखें बंद करे तो भी आपको देखे। इनकी आंखों में आपके लिए लव है, इनकी आंखों में आपके लिए प्यार है, है ना। यानी कि मन तक, दिल तक आपको पहुंचने की ज़रूरत नहीं है। ये व्यक्ति अगर एक बार आपके सामने अपनी आंखों को दिखा जाए, अगर आपने इस व्यक्ति की आंखों को एक बार पढ़ लिया, देख लिया, तो उसमें आपको बेशुमार प्यार नज़र आ जाएगा। आंखों के ज़रिए आप इनके दिल में उतर जाओगे। तो ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा आपके अट्रैक्शन में, आपके प्यार में, आपके ही धुन में नज़र आता है। ईश्वर को ऐसा नज़र आता है कि ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, दिल तक पहुंचने की ज़रूरत नहीं है। एक बार इस इंसान की आंखों तक अगर आप पहुंच जाओ, then you will find your love. आपको उसकी आंखों में अपनी ही तस्वीर, अपना ही सख्त अक्स और अपना ही प्यार आपको जो है दिख जाएगा। ये ईश्वर ने आपके पर्सन के बारे में आपको बताया है that this person holds strong feeling for you. आपके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग फीलिंग जो है इस इंसान के मन में है। तो गाइज आज के लिए इतना ही, मैसेज इतने ही मैंने आज आपके लिए निकाले हैं, जितने निकाले हैं बहुत है, और कहीं ना कहीं डेस्टिनी है साथ में, भाग्य है साथ में, तो बिल्कुल चीज़ें ठीक होंगी। कुछ समय लगता है ट्विन फ्लेम के लिए, हो सकता है कि कुछ समय लगे, पर डेफिनेटली ये व्यक्ति आपसे प्यार कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं और अपनी गलतियों को लेकर बहुत ज़्यादा पछता भी रहे हैं। तो ये था उनका मैसेज आपके लिए। आई होप आपको समझ में आया है, आई होप आपको पसंद आया है। पसंद आया गाइस तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय गाइस।